हेलो एवरीवन, मैं मिथुन सिंह स्वागत करता हूं आप सभी का। आशा करता हूं आप सभी बहुत अच्छे होंगे। पारा शिक्षक भर्ती के बारे में बात करेंगे और आपको लग रहा होगा कि हाँ, पहले भी मैंने बहुत सारी वीडियोस बनाई है जिस पे व्यूज़, लोगों का प्यार जो है, मैं व्यूज़ नहीं उसे लोगों का प्यार बोलता हूँ, प्यार उमड़ उमड़ कर आया था और बहुत सारे लोगों ने वीडियोज़ को शेयर किया था। उन सभी शेयर करने वाले को दोनों हाथ जोड़कर जो है नमस्ते है, जोहार है आप सभी को, और शुक्रिया भी आप लोगों को, धन्यवाद भी है, thank you भी है कि आप लोगों ने वीडियो को इतना शेयर किया। फिर से मैं बता देना चाहता हूं, किसी भी तरह के वैकेंसी की अपडेट के लिए मैं या कोई भी यूट्यूब पे काम करने वाला टीचर हो, वो हमेशा रिलाई करता है ऑफिशियल सोर्सेज पे, तो मैं भी ऑफिशियल सोर्सेज पे ही रिलाई करता हूं। और देखिए, जो भर्ती एक महीना या डेढ़ महीने के करीब जो है लटकी है, इसकी वजह भी मैं आपको बता देता हूं। देखिए, हुआ क्या कि चंपई सोरेन Jharkhand के सीएम बन चुके थे और आपको पता है कि चंपई सोरेन सीएम बने ही रहते अगर हेमंत सोरेन यहाँ पे जेल से आउट नहीं हो जाते, जेल से बाहर नहीं हो जाते। तो फाइनली हेमंत सोरेन बाहर आते हैं और सबसे पहले जो प्रभाव दिखता है वो है पीजीटी में। जी हाँ, पोस्ट ग्रेजुएट टीचर के लिए देखिए आप लोगों को भी पता होगा कि चंपई सोरेन की फोटो के साथ साथ नियुक्ति पत्र बंटने का भी जो है इश्तिहार या फिर आप उसे एडवर्टाइजमेंट बोलो या फिर जो है प्रचार बोलो, वो निकल चुका था। बहुत सारे बैनर और होर्डिंग वगैरह लगा लगाए दिए जा चुके थे। न्यूज़पेपर में भी जो है इसकी एडवर्टाइजमेंट पब्लिश कर दी गई थी। लेकिन हेमंत सोरेन बाहर आने के बाद क्या कर दिया जाता है, इसे कैंसिल कर दिया जाता है। क्यों? ताकि हेमंत सोरेन फिर से जो है यहाँ पे सीएम की शपथ लें और वहाँ पे सभी पीजीटी टीचर को वो जो है नियुक्ति पत्र दे। एक स्ट्रांग मैसेज था जनता के बीच में देने का कि हेमंत सोरेन नौकरियां दे रहे हैं। और अब मैं इस पर ज़्यादा टीका टिप्पणी नहीं करूंगा कि हेमंत सोरेन कितनी नौकरियां दे रहे हैं या नहीं दे रहे हैं, आप खुद जो है इसे देख सकते हो पिछले पाँच वर्षों में हेमंत सोरेन ने कैसा काम किया है, उसी के आधार पर आप वोट दोगे। फिलहाल मैं आपको बता दूं, हेमंत सोरेन ने फिर ये जो भर्ती आई थी ये भी जो है इसी वजह से अटकी हुई थी। अब जो है इसके चांस पूरे पूरे हैं कि इसकी जो है भर्ती प्रक्रिया जल्द ही जो है शुरू की जाएगी। देखिए कुछ नियमावली है वीडियो के द्वारा, देखिए इसकी जो है वीडियो के द्वारा इस भर्ती को जो है कंप्लीट कराया जाएगा। इसमें जो है वीडियो यहाँ पे मुख्य भूमिका में रहने वाले हैं। तो सारी चीज़ों को हम लोग इस वीडियो में देखेंगे। आगे बढ़ें उससे पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है, इस वीडियो को वेट अ मिनट, इस वीडियो को आपको क्या करना है, ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें और आप पहली बार चैनल पे आए हैं चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें ताकि इसी तरह की अपडेट आपको रेगुलरली मिलता रहे इस चैनल पे। और बहुत पसंद आ गया हो तो अपने दोस्तों तक भी इसको पहुंचाने की जिम्मेदारी आपके ऊपर है कि आप इस वीडियो को शेयर करें ताकि वो भी जो है इस वीडियो को देख पाएँ, समझ पाएँ और इस रिक्रूटमेंट वाले प्रोसेस में हिस्सा ले पाएँ। इंटरमीडिएट में जो है यानी कि इंटर में I S C, I com जो भी हो आपका सब्जेक्ट, पैंतालीस प्रतिशत मिनिमम होना अनिवार्य है। अगर आप बीएड कर लेते हो या फिर बीटीसी कर लेते हो, डीएलएड जिसे बोलते हैं, यहाँ पे डीएलएड बोला जाता है ताकि लोग ज़्यादा जो है समझ पाए। यहाँ पे डीएलएड अगर अगर कर लेते हो आप तो यहाँ पे आपकी जो टोटल एक दिन की इनकम हो सकती है, एक दिन की वो छः सौ रुपये हो सकती है। अगर आप विदाउट ट्रेनिंग जाते हो, यानी कि विदाउट अगर आप ट्रेनिंग जाते हो तो आपकी यहाँ पे जो Salary होगी पर डे की वो तीन सौ रुपये ही हो पाएगी। तो यहाँ पे हाफ का मार्जिन है, लेकिन कुछ और भी यहाँ पे पेज फंसाया गया इस भर्ती प्रक्रिया में। खैर वो घंटी आधारित शिक्षक भी है, देखिए इसे पारा टीचर आप बोलो या फिर घंटी आधारित जो है भाषा शिक्षक बोलो, दोनों एक ही बातें हैं। पारा टीचर का मतलब क्या होता है, पारा टीचर का मतलब होता है कॉन्ट्रेक्चुअल वैकेंसी, जो कि मानदेय के आधार पर, यानी कि आपके मान को रखकर जो है आपको जो है दे, यानी कि पे जो है किया जाता है, पे बैक किया जाता है आपके सर्विस के लिए। तो फिलहाल मैं आपको न्यूज़पेपर की ये कटिंग दिखाना चाहता हूँ और यहाँ से देखिए जो बातें हैं यहाँ से आप देख पाओगे, जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट बातें हैं वो मैं यहाँ पे रखूंगा और पीएचडी वाली बातें जो है अलग से वीडियो में बनाकर आपको बताऊंगा। यहाँ से देख लीजिए, नौ जनजातीय और छः क्षेत्रीय भाषा में जो है भर्ती प्रक्रिया को स्टार्ट किया जाएगा। तो टोटल कितने हो गए, नौ और छः छः को अगर आप ऐड कर दोगे तो टोटल पंद्रह अलग अलग लैंग्वेजेस में Jharkhand में टीचरों की वैकेंसी आएगी। वो जो लैंग्वेज है वो कौन कौन सी है, चलिए उसे पढ़ लेते हैं हम लोग। यहाँ से देखिए, यहाँ से आपको दिखेगा ये, पहले यहाँ से देख लीजिए, संथाली, हो भाषा, खड़िया भाषा, कुड़ुग, मुंडारी, इसके अलावा मालतो, उसके बाद है बिरहोरी, भूमिज, असुर, बंगला, उड़िया, पंचपरगनिया, खोरठा, कुरमाली, नागपुरी, इन लैंग्वेज में जो है इसकी वैकेंसी आपको देखने को मिलेगी। यहाँ कुछ कुछ जो है खास भाषा के बारे में बताया गया है, नौ भाषा के बारे में बताया गया है। आगे देख लीजिए कुछ जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट फैक्ट हैं वो आप यहाँ से देख लीजिए। सबसे पहले इन्होंने बता रखा है कि पैंतालीस प्रतिशत इंटर में लाना आपका अनिवार्य है। आवेदन जमा करने के लिए अभ्यर्थी का इंटर में पैंतालीस प्रतिशत का अंक का होना अनिवार्य है। इसके अलावा जिस सब्जेक्ट में आप अप्लाई करना चाहते हो उस सब्जेक्ट में आपके इंटर में वो सब्जेक्ट होना अनिवार्य है। बाद में आप ग्रेजुएट हो जाते हो, डज not matter. बाद में आप पीजी उसी सब्जेक्ट से कर लेते हो, कोई फर्क नहीं पड़ता है। अगर वो सब्जेक्ट आपका इंटर में नहीं है आप डिस्क्वालीफाई हो जाते हो। देखिए इस बात से मुझे थोड़ी सी है जो, जो है सरकार के प्रति नाराजगी है। अगर कोई ग्रेजुएशन में वो सब्जेक्ट से ग्रेजुएशन करता है, जैसे खोरठा, कुरमाली, पंचपरगनिया, संथाली से अगर कोई ग्रेजुएट हो जाता है तो फिर मुझे लगता है कि उसे इस भर्ती प्रक्रिया में शामिल किया जाना चाहिए था। एक भाषा से कोई ग्रेजुएशन कंप्लीट करता है और इंटर में सिर्फ एक पास सब्जेक्ट या फिर एक सब्जेक्ट के तौर पर पढ़ता है तो दोनों के क्वालिटी में डेफिनेटली जो है अंतर देखने को मिलेगा। तो मुझे लग रहा था कि इंटर के साथ साथ ग्रेजुएशन में इन भाषाओं का अध्ययन या फिर इन भाषाओं से ग्रेजुएट होने वाले विद्यार्थियों को भी यहाँ पे शामिल किया जाना चाहिए था। खैर आपकी जो भी राय है वो नीचे कमेंट सेक्शन में आप लिखोगे। अब देखिए इसे मैं जूम इन करके थोड़ा आपको पढ़कर दिखाता हूँ। राजकीय प्राथमिक विद्यालयों में जनजातीय और क्षेत्रीय भाषा की जो है घंटी आधारित भर्ती होने वाली है, ये मैंने आपको बता दिया था। अब मैंने आपको एक और बात बताई थी कि सर्वे का काम चल रहा है, सर्वे का काम चल रहा है, सर्वे का काम जैसे ही कंप्लीट होगा आपको भर्ती प्रक्रिया देखने को मिलेगी। अब सर्वे में क्या छनकर सामने आई है तो बारह हजार यहाँ पे जो है शिक्षकों की भर्ती प्रक्रिया शुरू होगी। इससे पहले न्यूज़पेपर में ही तेईस हजार या फिर पचास पैंतालीस हजार की जो है बात की जा रही थी, लेकिन एज सच बारह हजार शिक्षकों के ही पद यहाँ पे भरे जाएंगे एज अ भाषा शिक्षक। आगे देखिए, यहाँ भी आपको देखिए दिख जाएगा, स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग को भेज दी गई है, यानी कि अब जो है विभाग इस पे निर्णय लेगा। जिले के द्वारा जो है रिपोर्ट दे दी गई है कि बारह हजार शिक्षकों की नियुक्ति आपको करनी होगी। आगे देख लेते हैं, रिपोर्ट के मिलने के बाद अब स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग ने जो है नियुक्ति की प्रक्रिया या फिर इसकी तैयारी शुरुआत, इसकी जो है शुरुआत कर दी है। अब आगे देखिए, इसे कैबिनेट में भेजा जाएगा और कैबिनेट इसे क्या करेगा, पारित कर देगा और पारित करने के जस्ट बाद एक जो है नोटिफिकेशन या फिर जो भी आप बोल दो उसे उसके बाद जो है लॉ बना दिया जाएगा, उसके बाद जो है भर्ती प्रक्रिया को शुरू किया जाएगा। आगे देखिए, अगर किसी स्कूल में दस विद्यार्थी या दस छात्र हैं तो दस छात्रों के समूह को पढ़ाने के लिए एक मातृभाषा या फिर जो अभी मैंने पंद्रह लैंग्वेजेस की बात की यहाँ पे, उनमें से जो है पढ़ाने की प्रक्रिया दस छात्रों पे एक शिक्षक रखने की बात यहाँ पे की जा रही है। यहाँ से मैंने आपको दिखा दिया, फिर से एक बार दिखा देता हूँ। यहाँ से देख लीजिए, न्यूनतम दस भाषा बोलने वाले विद्यार्थी अगर हैं तो वहाँ पे एक शिक्षक की भर्ती की जाएगी। अगर दस से अधिक हैं तो एक से अधिक भाषा शिक्षक की वहाँ पे भर्ती की जाएगी। अब देखिए इसके लिए क्या बता दिया गया है, इसके लिए जिला स्तर पर उपायुक्त यानी कि यहाँ पे कौन होंगे, डीसी साहब होंगे और डीसी साहब के अध्यक्षता में कमेटी का गठन किया जाएगा। लेकिन आपकी जो भर्ती प्रक्रिया है उसे कंप्लीट कराने की पूरी पूरी जिम्मेदारी बीडीओ साहब के ऊपर में होगी। बीडीओ का फुल फॉर्म आप लोग नीचे कमेंट करके बताइएगा। आगे देख लेते हैं, मेरिट प्रक्रिया को जिस तरह से जो है निकाला जाएगा उसके बाद जो है काउंसलिंग वगैरह आपकी की जाएगी। और उसके बाद देखिए यहाँ पे कुछ और बातें बता दी गई है, वो ध्यान में रखिएगा आप। मैट्रिक इंटर में जनजातीय भाषा का होना अनिवार्य है। इसके अलावा एक मिनट में आपको जूम इन करके दिखा देता हूं। यहां से देखो बीस बीस अंक जो है, देखिए यहाँ पे बताया गया है कि मैट्रिक से स्नातक के बीच में बीस बीस अंक आपको मिलेंगे आपके नंबर के अनुसार, प्राप्तांक के अनुसार नम, आपका जो नंबर आया है उसके अकॉर्डिंग आपको जो है यहाँ पे वेटेज दिया जाएगा। और इंटर में तीस नंबर दिए जाएंगे। देखिए ये मैट्रिक का नंबर है, ये ग्रेजुएशन का नंबर है, इंटर में तीस नंबर मैक्सिमम दिए जा सकते हैं। आगे देख लीजिए, अगर आपने पीजी वगैरह कर रखी है तो उसके लिए अलग से दस अंक आपको मिलेंगे। तो कुल मिलाकर बात है कि और बीएड वगैरह अगर आप करोगे तो ऑब्वियस सी बात है, अगर आप बीएड स्टूडेंट पास हो तो यहाँ पे आपको जो है Salary सीधे डबल दी जाएगी, छः सौ रुपये पर डे। अगर आप विदाउट, विदाउट जो है ट्रेनिंग आते हो तो विदाउट ट्रेनिंग के फॉर्म में आपको जो है यहाँ पे तीन सौ रुपये ही पर डे दिया जाएगा। तो ये एक थोड़ा सा ड्रॉबैक है इसका। खैर जो भी बातें थी मैंने क्रिस्टल क्लियर आपको बताने की पूरी पूरी कोशिश की है। नीचे अगर कोई भी आपका डाउट रह जाता हो तो नीचे comment करके आप पूछ सकते हो। और इस वीडियो को मैं आपके लिए देवघर से बना रहा था, इस वीडियो को आप कहाँ से देख रहे थे नीचे comment करके आप लोग जरूर बताओगे। वीडियो को यहाँ तक देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत शुक्रिया। Have a good day.